अब ऐसे लिखें, how to solve problems related to cube अब बहुत ध्यान से मुझे बताना, cube बनता कैसे है square के उपर, square के उपर, square के उपर, square के उपर, square रखेंगे, तो हमारे पास क्या बन जाएगा? क्यों बन जाएगा? बात समझ में आगए कि नहीं? तो मेरे पास मान लो, एक square क्या है, a1, b1, c1, d1 और symmetric square है, a2, b2, c2 and d2, समझ गये? तो अब मैं एक अलग तरीके से भी show कर रहा हूँ इसे, ऐसे है, और जिससे मिलाभी से कहने है, और ऐसे है, ये square हैं लेकिन, ठीक है? तो अगर ध्यान से समझो, कि हम 3D में तीनो coordinates जैसे है, ये planar होगा, a1, b1, c1, d1, बात समझ ना रही है कि नहीं? तो एक को अगर मैं reference point मानता हूँ, ध्यान से सुनना, अगर side length a है, तो height भी कितनी होगी, a ही होगी, तो यहां से यहां तक जो भी distance से वो a होगी, समझ गे नहीं? और हर side length की क्या है? a है, हर angle कितना है? 90 है, उपर जाने का भी angle कितना है? 90 है, बहुत संदना रही है नहीं? तो कभी भी cube की problems हैं, तो vertexes को assume कर लीजिए, एक को reference point मान सकते हैं? let a1 मैंने क्या माना? 0, 0, 0, समझ गए? तो a1 मेरे पास अगर 0, 0, 0 है, बहुत ध्यान से बता ना, तो c1 के coordinate क्या वनेंगे? इसका body diagonal होगा, body diagonal का पर जाएगा? कि यहां से b1 पे आएं, यहां से c1 पे आएं और उपर जाएं, बात समझना आ रही है? ध्यान से समझो कि अगर इस case में क्या आएगा वो? c2 आएगा, और क्या आएगा? मतलब इसके diagonally मैं dash करके denote कर रहा हूँ, यानि मालुम क्या आएगा? a1 dash जो होगा, उसके coordinates कितने आएगे, body diagonal जो होगा? a, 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 समझ गए न? आप अपने room से visualize करिए, room में एक corner को देखे, और उसके diagonally opposite दूसरे corner को देखे, तो वहां तक अगर हम perpendicular रस्ते से जाना चाहें, तो हमें x भी चलना पड़ेगा, y भी चलना पड़ेगा, और z भी चलना पड़ेगा, बात संज़ में आवे रहे हैं? in case, अगर मैं ध्यान से सुनना, b के coordinate को यह लिख रहा हूँ, मतलब b1 है मेरे पास, b1 क्या है? 0, a, a, समझ गए न, तो body diagonals related problems हैं, तो हम इसी तरह से अप्रोच करेंगे, कि अगर a1 है, a, a1 dash एक body diagonal का vector होगा, a1, a1 dash, मा समझ मा रहे हैं कि नहीं? अगर मालो c1 की मैं बात करता हूँ, c1 है मेरे पास, a, a, 0, उपर नहीं गया, तो इसका body diagonal कब obtained होगा, मतलब, बस मैं कहां पर चला गया, 0, 0, a, समझ गए न, और let मेरे पास, d1 है, जो कि क्या है, 0, और, क्या है, 0, और, a, नहीं नहीं है, इसमें 3, 0 थे, इसमें 1, 0 है, और इसमें 2, 0 है, तो क्या हैगा, 0, इसमें किसके लिए बात कर रहे हैं, इसी के लिए बात कर रहे हैं, 0, a, 0, तो इसका बाडी डैगोनल क्या हैगा, है, d1 डैस कितना हैगा, a, 0, a, समझ गए न, है, चीक है न, तो आप, डंजी समझें, सुनिए, चाहे आप, क्यूब को विजुलाइज कर पा रहे हैं, या नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन बाडी डैगोनल को आप तुरण की लिख सकते हैं, बाडी डैगोनल से related तो या से बात करेंगे, लेकिन बाडी डैगोनल की बात करें, तो A1 जो 0-0-0 है इसका body diagonal कितना हैगा A एक जगे A रख दिया दो जगे 0 रखा तो दो जगे A एक जगे 0 वो इसका body diagonal opposite होगा दो जगे A रख दिये एक जगे 0 रखा तो हमारे पास क्या हैगा दो जगे 0 और एक जगे A और अगर हमारे पास दो जगए जीरो और एक जगए बीच में यह रखा तो अपोजेट हो जाएगा तो कभी भी body diagonal से related vector हम आसानी से निकाल सकते हैं किनी भी दो body diagonal के बीच का angle निकाल सकते हैं there is no problem a1 a1 dash vector आजाएगा और b1 b1 dash आजाएगा तो जब दो vector मालूम हो गए हमें तो उनके बीच के angle निकाल सकते हैं समझ गये नहीं surface कैसे बनेंगे surface surface कैसे बनेंगे surface कैसे बनेंगे मतलब जैसे 4 कौन से vertex एक surface को बनाएंगे उसके लिए किस बात का ध्यान लखेंगे ये 4 point surface बना रहे है इसका rule क्या है y coordinate सब में क्या है 0 है है कि नहीं a, a, z coordinate 0 0, a, 0 a, 0, 0 और क्या बचाओ 0, 0, 0 ये निश्यत तोर पे क्या होंगे एक surface बनाएंगे मतलब बात समझना आ रहे है कि नहीं इसमें भी हम diagonal, surface के diagonal की बात कर सकते है इसमें किस बात का ध्यान रखेंगे कौन-कौन से जैसे एक को fix कर दिया आपने इसमें किस को fix किया है इसको zero कर दिया तो इसका मतलब क्या है ये x, y plane में जो surface लाई करेगा उसे बनाएगे बात समझ में आ गई के नहीं है अगर हम बीच बाले को zero कर दें तो एक को दूसरा surface बन जाएगा ऐसे ही पस्ट बाले को fix कर दें तो एक अलग surface बन जाएगा zero की जगे हम एक surface भी कर सकते है एक को fix कर सकते है तो उसके accordingly different surfaces हमारे पास बन जाएगे बात समझ में आगे नहीं कोई भी प्रॉलम हो body diagonal की है या surface diagonals की है या line की और diagonals की है तो उसे हम इसी approach से जाएगे समझ गे नहीं है और ज्यादा बेटर ही रहेगा आप ऐसे ही लिखना चाहते हैं कि a जैसे a लिखा आपने बहुत ध्याद से लिखना a1 लिखा ये क्या लिखा 0 0 0 तो इसके उपर लिख दो क्या a1 डैस इस तरफ ये क्या है इसका है a a a ये क्या बना है इसका body diagonal है b1 लिखा आपने b1 क्या लिखा a 0 0 जिसका body diagonal कितना बनेगा b1 डैस कितना आएगा b1 डैस आएगा 0 a a आपने c1 डैस लिखा वो कितना है a a 0 जिसका body diagonal कितना बनेगा 0 जिरो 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 एए ये बहुत जल्दी से बना लेंगे आप तो फिर अप्रोच कर पाएंगे और d1 लिखा जो कि क्या लिखा 0 a 0 तो इसका सर्पेस कितना बनेगा a 0 a d1 डैस कितना बनेगा a नहीं कितना बनेगा a 0 a समझ गे रहें अब द्यान से देखना कि अपने आप में क्या बन रहा है ये एक सर्फेस बन जाएगा कौन सा बना ये ही बना ना और एक ये सर्फेस बन जाएगा और इसके लाबा इधर एक सर्फेस एक इधर सर्फेस एक इधर सर्फेस एक इधर सर्फेस जो भी हमें रिक्वाइड होंगे उसे हम लिख लेंगे समझ गे नँ तो इससे लेटेड जो भी एक प्रॉलम करके बताओ झाल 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 ग्यान से देखना यह जो सर्फेस आपने लिखा है A1, B1, C1, D1 इसमें 0, Z कोडिनेट फिक्स है और सबसे उपर वाला सर्फेस लिखा है उसमें क्या फिक्स है Z कोडिनेट फिक्स है लेकिन उसमें Z कोडिनेट A फिक्स है और उसमें Z कोडिनेट 0 फिक्स है ठीक है ना? तो ओवर वाल कितने सर्फेस पॉसिबल होते हैं? एक, दो, थीन, चार, पांच, छे तो पॉसिबिलिटीज हमारे पास क्या है? कैसे आ सकते हैं छे सर्फेस? छे वार कहा हो रहा है? जैसे या तो हम क्या करें? पहले में क्या करें? Z कोडिनेट फिक्स कर दिया हमने 0 तो हमारे पास आ गया फिर, फिर, यह तो आई गया यह अब, है, क्या? एक्स कोडिनेट जीरो फिक्स करेंगे फिर तो तीन प्लेसेज हैं, हर प्लेस के लिए दो फिक्स हो सकते हैं तो ओवराल कितने आ जाएंगे सर्फेस? 6, ठीक है कि नहीं? समझ गए? तो इस ट्राइप की कोई प्रॉलम हो बहुत तसली से करनी है और करेक्ट करनी है समझ गए? लिख लो ए रग प्रॉलम लिखू? इफ थीटा इस दा अंगल बट्वीन तो बोडी दिगोनल्स अफ क्यूब बट्रॉलम होगे खींद थीटा इस दा इंगल बट्वीन तो बोडी दिगोनल्स अफ क्यूब गए थीटा फैंडी आमदा थीटा थीटा भीटा थीटा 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 ना थीटा थीटा है ध्यान से देखने हो Body Diagonal अगर हमें मानना है तो क्या मान सकते हैं कोई भी 2 मानने है तो 1, 0, 0, 0 इसका Body Diagonal कितना है भा A, A, A और दूसरा कोई मानना है तो क्या मानना है क्या मानना चाहरे हो मान लो B1 मान लेते हैं क्या A, 0, 0 तो B1-S कितना आजाएगा? कोई भी हो, symmetry की होंगे angle तो symmetry की होती है तो ये कितना आएगा? चाहे, SQ-O intersect करें या नहीं करें हम उनके बीच के angle निकाल सकते है sorted strength भी निकाल सकते है अगर इनकी line की कुछ से निकाल के फिर sorted strength भी निकाल सकते है तो A, 0, 0 तो B1-S कितना आएगा? 0 A, A तो angle कितना आजाएगा? cos theta कितना आएगा? A1 कहां से आएगा? 0 A1, A1-S vector dot B1 B1-S vector upon mod of A1-A-S mod of B1 B1-S समझ गए न? तो ये vector कितना आएगा? मेरे पास A, I plus A, J plus A, K चीक है? dot दूसरे कितना आएगा? minus A, I plus A, J plus A, K upon कितना आएगा? इसका mod आएगा? A root 3 और इसका भी mod आएगा? A root 3 तो उपर कितना आएगा? 1 by 3 आएगा ये है? नहीं ये 1 by 3 आएगा? येस, 1 by 3 आएगा समझ गए ने? A square आएगा और minus का और plus का 2 A square आएगा? समझ गए? है? समझ आया गए गए? dot product करेंगे तो minus A square आएगा? plus A square, plus A square आएगा? समझ आया गए? नहीं कोई भी problem हो, ऐसे ही करना है हमें? इनके बीच की line की equation लिखके वो भी निकाल सकते थे हम, angle. लेकिन हमें mod ही चाहिए, दूसरा भी मानते तो minus आजाता है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं थी. तो 10 theta का mod कितना आजाएगा? sin theta अगर 1 by 3 है, तो perpendicular कितना आएगा? 9 minus 8, मतला root 8 by 3. समझ गए ने? 3 क्यों होगा? root 8 by, root 8 ही आएगा 10 theta. समझ गए? 9. परपेंडिकुलर यह आजाएगा, root 8 ही आएगा चलो. 10 theta कितना आजाएगा? root 8, mod. समझ गए? है? यह जो इसक्यो डाइगोनल्स है, इनके भी स्वार्टेस इस्ट्रेंस भी निकाल सकते हैं? कैसे निकालेंगे? दौनों की line की equation निकालेंगे, फिर कर लेंगे? समझ गए ना? है? कर लेंगे ना? तो कोई भी प्ले, cube से related कोई भी problem है, तो उस case में हमें ऐसे ही approach करना है. समझ गए? चाहिक.